How to enable follow button on Facebook profile अपने profile पर follow button कैसे एड़ करते हैं सबसे पहले दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बताओं कि अपने profile पर follow button एड़ करने का क्या फाइदा है और क्यों follow button एड़ करना चाहिए याद रखें अगर आप follow button on नहीं करते तो आप अपने profile पर सिर्फ और सिर्फ 5,000 लोगों को एड़ कर सकते हैं ज्यादा से ज्यादा आपकी profile पर आपकी friend list में 5,000 लोग आ सकते हैं लेकिन अगर आप follow button एड़ करते हैं तो आपकी profile पर 5,000 क्या 5,000 करोड लोग भी आ सकते हैं जितने लोग चाहें आपको follow करना चाहें आपको follow कर सकते हैं दूसरा फाइदा आपको follow button एड़ करने का ये होगा कि अगर आप follow button एड़ करते हैं तो किसी भी किसिम का बंदा आपको follow कर सकता है वो आपकी friend list में नहीं होगा लेकिन आपकी आप उसकी friend list में होंगे यूं समझने के अगर वो बंदा किसी किसिम के उल्टी सीधी पोस्टें करता है तो आपकी नजर में वो पोस्टें नहीं आएंगी इसलिए आपको इस किसम की टेंशन से भी छुटकारा मिल जाएगा इसलिए follow button को एड़ करना इंतहाई जरूरी है तो चलिए दोस्तों चलते हैं हम आपको दिखाते हैं किस तरीके से आप अपनी प्रोफाइल पर follow button एड़ कर सकते हैं दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप दोस्तों से गुजारश करूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नूए है और आपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया तो काइनली हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर दें और साथ बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि ने आने वाली वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके और अगर वीडियो कहीं पर भी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर दें कमिट पर अपने राय का इजार कर दें तो चले चलते हैं देखते हैं किस तरीके से फालो बटन एड करते हैं सबसे पहले ये मेरा अपना ही अकाउंट है मैं आपको यहां पर दिखाऊं कि यहां पर फालो बटन एड नहीं किया हुआ कैसे आप चेक करेंगे यहां पर यह जो थरी डॉट हैं यहां थरी डॉट पर यहां पर किल्क करने के बाद उसके बाद आपने अपने प्रोफाइल को एज विवर यानि दूसरा बंदा बाहर का कोई बंदा जैसे आता है उस तरीके से आपने यहां अपनी प्रोफाइल को यहां विव एस पर किलिक करके चेक करना है यहां पर हम विव एस पर किलिक करेंगे तो यहां पर देख सकते हैं आप कि मेरी प्रोफाइल पर फालो बटन एड नहीं किया हुआ यहां पर देखें एड फ्रेंड लिका हुआ है लेकिन यह सेटिंग करने के बाद यहां पर फालो बटन एड हो जाएगा उसके लिए क्या करना है कि सबसे पहले आप लोगों ने यहां पर उपर जो थ्री डॉट हैं यहां पर आपने किलिक करना है यह जो छोटी सी तीन लकी ने राइट कार्णर में बने हुए है यहां पर आपने किलिक करना है यहां पर किलिक करने के बाद आप नीचे स्क्रोल डाउन करेंगे और यहां पर आप सेटिंग और प्राइविसी में आ जाएंगे सेटिंग और प्राइविसी में आने के बाद आपने यहां देखें सेटिंग पर जैसे किलिक किया यहां पर सेटिंग में किलिक करने के बाद आपने चले जाना है नीचे स्क्रोल डाउन करना है यहाँ पर देखें आइडेंस एंड विजिबिलिटी यहाँ पर आप देखें यहाँ पर यह वीपल फाइंड एंड कॉंटेक्ट यू यहाँ पर आपने किलिक करना है जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखें यह सबसे टाप में यह जो लाइम नसरा रही है कि who can send you friend request कि आपको कौन कौन friend request send कर सकता है तो आपने यहाँ पर देखें आटोमेटिक जो default setting होगी वो everyone होगी लेकिन आपने यहाँ पर इसको friends of friends कर देना है एक setting यह कर लेनी है उसके बाद आपने जो दूसरी जो setting करनी है वो follower and public content यहाँ पर आने के बाद यह देखें follower and public content कहाँ पर नसरा आएगा यह यहाँ पर देखें पहले जो हमने setting की नीचे यहां पर देखें posts, stories, administration and followers and public content यहां पर आपने click करना है यहां पर तो यहां पर जिससे آپ click करेंगे यहां पर यह सब को अपने public कर देना है यह वाला भी public, यह वाला भी public कोई यह, फ्रेन आज ओगे पिछे हुआंगे सब को आपने यहां पर public कर देना है everyone नीचे इस तरीके से सब को public करने के बाद अब हम देखते हैं कि अब हमारे profile पर follow button on हुआ है भी के नहीं तो हम same तरीके से यहां view as पर जैसे click करेंगे तो यहां हम इसको तुरह सा refresh करेंगे तो यह आप देख सकते हैं कि मेरे facebook profile पर follow button aid हो चुका है अब कोई भी बंद आएगा simple यहां पर मैं मुझे follow करेगा और वो मेरी पोस्टि उसके पास पहुंचती रहेंगी करोडों की तादाज में मेरे follow बंद सकते हैं तो इस तरीके से आप भी अपने प्रोफाइल पर जरूर फालो बटन एड़ कर दें अमीन करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कर दें कमेट पर हमने राय का इजार जरूर कर दें मिलते हैं किसी अगली वीडियो के साथ इंशाला अस्सालाम अलाइकुम रहमतुलाही वबरकातु हूँ